तो गाइस जैसे कि आप लोग ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पे जीचुआन का सामना उस एक आँख वाले मनुष्य के साथ हो जाता है और वो चेल्सा को पहले से जान रहा होता है। वो कह रहा होता है काफ़ी टाइम हो गया तुमको देखे हुए चेल्सा। और फिर दिखाया जाता है वो दोनों आमने सामने होते हैं। उसको देखकर जीचुआन के मन में एक ही बात आती है, अरे ये तो वही बंदा है जिसको मैंने उस बंदे की मेमोरीज में देखा था पहले। और वो चेल्सा से कहता है तो ड्रोन सिटी के ऊपर जो संकट है वो तुम्हें पहचानता है, तुम दोनों की पुरानी पहचान है क्यों चेल्सा? चेल्सा कहती है मैं बस पावरफुल लोगों को याद रखती हूँ, मैं उस जैसे डिस्पेंसिबल डीमन को एक्नॉलेज नहीं करती। ये सुनते से वो कह रहा होता है क्या तुमने मेरे को डिस्पेंसिबल कहा? तुमने ऐसा कहकर वाकई में मेरा दिल तोड़ डाला है और तुम तो जानते ही हो मेरा मेथड दूसरों के कंपेरिजन में कितना खास है। और साथ ही वो यहाँ पर इल्यूजन दिखाना शुरू कर देता है जीचुआन को कि काफ़ी सारे लोग चिल्ला रहे होते हैं चेल्सा ये तुम्हारी गलती है, हम तुम्हारी वजह से मर गए और अपना सर पकड़ के रो रहे होते हैं। और वो ये सब कुछ जीचुआन को दिखा रहा होता है और कह रहा होता है अगर तुम चेसला के साथी बनोगे तो बस तुम्हारा नुकसान ही होगा, एंड में तुम खुद मारे जाओगे, इंसान मेरे पास आओ मैं तुम्हें बचाऊंगा। ये देखकर जीचुआन हंस पड़ता है और कह रहा होता है इस बंदे की परफॉर्मेंस तो टॉप से भी ओवर है, ये तो तुमसे भी अच्छी एक्टिंग कर लेता है। ऐसा लगता है कि हर एक डीमन जो भी तुम्हें जानता है वो सभी चाहते हैं कि तुम मर जाओ चेल्सा, तुम तो हेल के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो और ये तुम्हारी पॉपुलैरिटी चार्ट से भी बाहर होनी चाहिए क्यों? चेल्सा चिढ़ते हुए कहती है शट अप। वो डीमन रोना शुरू कर देता है और कह रहा होता है ये क्या तुम लोग मेरे को इग्नोर कर रहे हो बैठ बच्चे। और फटाक से वो जीचुआन के पास आ जाता है और कह रहा होता है मैं तुम्हें मार डालूंगा। और वो जीचुआन को सिर से पकड़ कर नीचे ज़मीन में भेड़ देता है और कह रहा होता है बेवकूफ़ इंसान, अगर तुम बिना दर्द के मरना चाहते हो कि तभी वो रियलाइज़ करता है उसके हाथ में बस जीचुआन के धागे होते हैं। जीचुआन पीछे से साइड के साथ उसके ऊपर अटैक कर देता है और बोल रहा होता है अब जबकि इंसानों को तुम इतना कम आंकते हो तो तुम इस जगह से चले क्यों नहीं चाहते। और वो अपना साइड उसके ऊपर चला देता है, उसके दो टुकड़े हो जाते हैं और फिर अचानक से वो तितलियाँ बन के आजू बाजू उड़ना शुरू कर देता है और डबल से जुड़ जाता है और कह रहा होता है वह लगता है कि मेरे को इस फन को ज्वाइन कर लेना चाहिए। और वो अपनी किताब को खोलते हुए यहाँ पर एक एवल आई वाली टेक्निक का यूज़ करता है और यहाँ पर हमें बताया जाता है एवल आई डिमोनिक कॉन्टेस्ट, मतलब कि ये किताब इसके अंदर इस डीमन ने उन सारे अटैक्स का रिकॉर्ड रखा है जो भी इसने देखा है और वो उन सारे अटैक को परफॉर्म कर सकता है लेकिन अपने पावर लेवल के हिसाब से। तो वो यहाँ पर जीचुआन के ऊपर उस किताब के जरिए अटैक कर देता है लेकिन वो शील्ड बनाकर उसका अटैक से बच जाता है और कह रहा होता है ये क्या एक और अनदर अनोइंग का आ चुका है यहाँ पर और मेरे पास तुम जैसे लोगों को एंटरटेन करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। वो अपने साइड के जरिए उसको पूरा जमा देता है और तोड़ डालता है जिससे उस बंदे का अटैक कैंसिल हो जाता है। वो अपनी किताब गायब करते हुए कह रहा होता है और इसमें कोई भी सरप्राइज की बात नहीं है, तुम चेल्सा के फॉलोवर हो। जीचुआन आगे बढ़कर उसको ऊपर अटैक करता है लेकिन वो उसका अटैक को ब्लॉक कर लेता है और साथ ही सामने कुछ बम टाइप का बना देता है और उससे कह रहा होता है तुम भी उसके जितने ही बहुत ज़्यादा अनोइंग हो। और फिर साथ ही वो बम फट जाता है, जोर का धमाका होता है और जीचुआन पीछे गिर जाते हैं और दीवार में जाकर भिड़ जाता है और जीचुआन के ऊपर अटैक कर देता है। कह रहा होता है मेरे को तुम्हारा गेम खत्म करने दो कि तभी यहाँ पर चेल्सा बीच में आ जाती है और बोलती है चिल्लाते हुए ऐसा सोचना भी मत, और उसके अटैक को ब्लॉक कर लेती है। और फिर तभी यहाँ पर मिस लू की एंट्री हो जाती है। वो जीचुआन से कहती है यहाँ से हम संभाल लेंगे। जियाना उसके ऊपर तीर नाट के खड़ी हो जाती है। वो कह रहा होता है ये क्या क्या तुम लोग मेरे को कॉर्नर करने की कोशिश कर रहे हो कि तभी यहाँ पर सिग्रम ऊपर से उसके ऊपर अटैक कर देता है लेकिन तभी वो यहाँ से यहाँ पर अपनी किताब खोलता है और वो बंदा चिल्लाते हुए कह रहा होता है ज़रा संभल कर, कुछ तो होने वाला है। तभी दिखाया जाता है यहाँ पर सभी लोग एकदम फ्रीज हो जाते हैं और ये उसे डीमन ने करा होता है। वो मिसलू कह रही होती है ये क्या, ये बंदा तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग निकला, मेरे को सभी लोगों को यहाँ से बाहर निकालना होगा। और वो आसमान की तरफ देखते हुए कह रहा होता है टाइम लगभग ख़त्म होने वाला है। ये काफ़ी रेयर होता है जब फुल मून की नाइट होती है। और वेल लगता है क्या मेरे को यहाँ से जाना होगा, फिर कभी मिलते हैं तुम लोगों से। और साथ ही वो तितली बन के वहाँ से उड़ जाता है। मिस लू के मुंह से खून निकलना शुरू हो जाता है। वो चश्मे वाला कह रहा होता है मिस क्या हो गया आपको। मिस लू कहती है मैं यहाँ पर अपने एबिलिटी का फोर्सफुली यूज़ कर कर सभी लोगों को बाहर निकालने वाली थी, लेकिन उसी मोमेंट पर उसने यहाँ पर सब कुछ फ्रीज कर दिया और ये बिल्कुल इनरेजिस्टेबल था। जीशवान कहता है ऐसा लगता है कि वो अपन लोगों को मारने ही नहीं चाहता था। जब हम दोनों के बीच में फाइट स्टार्ट हुई तब भी उस बंदे ने अब मर्डरस का बिल्कुल भी इंटेंट शो नहीं करा, पर यह कोई अच्छी बात भी नहीं है। तभी यहाँ पर वो बंदा कहता है जी चुआन ज़रा देखो तुम्हारी डीमन को ये क्या हो रहा है, वो कुछ अजीब बैठ कर रही है। यहाँ पर चेल्सा बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है शायद और वो चिल्ला रही होती है हमें उसे मारना होगा, चाहे जो भी हो जाए हमें उसे मारना ही होगा। और वो पागलों की तरह अपनी चिन को यहाँ पर चलाना शुरू कर देती है। जीशवान कह रहा होता है कुछ तो गलत हुआ है, उस डीमन ने ज़रूर चेल्सा के साथ कुछ कर दिया है। मिसलू कह रही होती है जी चुआन आखिर तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट का बॉन्ड कहाँ पर है, जल्दी से उसको यूज़ करो और उसको शांत करो। वो कह रहा होता है क्या कॉन्ट्रैक्ट का बॉन्ड आखिर ये क्या होता है। और वैसे भी सिग्रिम चेल्सा के पीछे गया है, वो डेफिनेटली उसके ऊपर अटैक करेगा, मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है इन सब के लिए। जबकि वो चिल्ला रही होती है जी चुआन रोको तो, लेकिन वो आगे की तरफ बढ़े आता है। वो चश्मे वाला कह रहा होता है क्या वो कॉन्ट्रैक्ट के बॉन्ड के बारे में नहीं जानता, लगता है कि अब अपन मुसीबत में पड़ने वाले हैं। और फिर अपन को चेल्सा को दिखाया जाता है जो कि पूरी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई होती है। उसके दिमाग में बस उस एक आँख वाले डीमन को मारने का ख्याल ही दौड़ रहा होता है। वो कह रही होती है चिल्लाते हुए आखिर कहाँ पर है वो बास्टर्ड, मैं उसको मार डालूंगी, वो कहाँ गया। सिग्रिम चिल्लाते हुए कहता है पागल औरत, क्या तुम्हें पता नहीं पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करोगी तो तुम्हें इसके लिए पे करना होगा। और वो उसके ऊपर अटैक कर ही रहा होता है कि तभी चेल्सा मुड़ के उसकी तरफ देखती है और कह रही होती है मेरे रास्ते से दफा हो जाओ, और अपने चन को उसमें बहुत ज़ोर से मारती है, वो बहुत दूर जा गिरता है। और ये देखकर वो सफ़ेद बालों वाला बच्चा बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है तुम्हारी इतनी ज़्यादा हिम्मत, तुमने मेरे बिग ब्रदर को हर्ट करा, और वो चेल्सा के ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन तभी यहाँ पर जीचवान बीच में आकर चेल्सा को बचा लेता है। वो चिल्लाते हुए कह रहा होता है जीचवान क्या तुम अभी भी चेल्सा को प्रोटेक्ट करोगे अब जबकि वो इस तरह से पलों की तरह बिहेव कर रही है। जीचवान कहता है मेरे डीमन के साथ जो भी हुआ हो लेकिन तुम उसको इस तरह से जज नहीं कर सकते। पर चेल्सा उसके ऊपर भी अटैक करने लगती है, कह रही होती है मेरे रास्ते से दफा हो जाओ, और वो जीचवान के ऊपर भी अटैक कर देती है। जीचवान शील्ड बना के उसके अटैक को ब्लॉक करता है और चिल्ला रहा होता है चेल्सा जल्दी से होश में आ जाओ। वो चिल्लाते हुए कहती है मेरे को ऑर्डर मत दो, और वो जीचवान को पीछे की तरफ धकेल देती है। वो भी दूर जा गिरता है सड़क पर और सोच रहा होता है और मैं उसके मेंटल पावर को बिल्कुल भी सप्रेस नहीं कर सकता, आखिर उसकी पावर इतनी ज़्यादा कैसे बढ़ गई। जाना कहती है जीचवान तुम्हारी डीमन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है और तुम उसे अकेले कंट्रोल नहीं कर पाओगे। वो चिल्लाते हुए कहता है अगर तुम्हें इतना डर लग रहा है तो यहाँ से दफा हो जाओ, हम दोनों पावर ऑफ कॉस्मिक रूल से बंधे हुए हैं। सबसे बुरी सिचुएशन में मैं उसे तब तक थका सकता हूँ जब तक कि वो लड़ने के लायक ना बचे। ये मेरी डीमन है और मैं मेक श्योर करूँगा कि ये होश में आ जाए। और वो यहाँ पर ट्रू वर्ड का यूज़ करता है।
एक बड़ा सा माउथ आ जाता है जो कि चेल्सा के स्प्रिट को खाने लगता है और वो चिल्लाते हुए कह रही होती है जो भी मेरे रास्ते में आएगा वो मारा जाएगा। जैसे उन दोनों की पावर्स आपस में टकराती है, यहाँ पर ज़बरदस्त प्रेशर रिलीज होता है। जिया कह रही होती है ये तो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, हमें जल्दी से इस क्रीम को यहाँ से निकालना होगा। तभी जिया आ जाती है उनके पास, मिसलू आ जाती है और कह रही होती है मैंने ऑलरेडी उसको बेयन के पास पहुँचा दिया है और मैं तुम लोगों को भी ट्रांसफ़र कर दूंगी, सब लोग अपनी लिमिट पर है, अगर ये इसी तरह से कंटिन्यू होता रहा तो अपन सब बस बहुत ज़्यादा हर्ट होंगे। और वो सोच रही होती है जीचुआन आकर तुमने ये किस तरह के पावर को गेन कर लिया है। चेल्सा चिल्लाते हुए कह रही होती है मेरे रास्ते से हट जाओ, लेकिन जीचुआन अभी भी डटा हुआ रहता है। वो कह रहा होता है चिल्लाते हुए चेल्सा जाग जाओ। और फिर यहाँ पर वो जीचुआन का माउथ वाला मोशा चेल्सा के सांप को खा जाता है और फिर यहाँ पर डोमेन टाइप का गोला बन जाता है। और फिर इसके बाद हमें चेल्सा की मेमोरीज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर चेल्सा किसी से तो डर कर बहुत बुरी तरह से भाग रही होती है और बोल रही होती है आखिर ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, आखिर मैं यहाँ से बच क्यों नहीं पा रही हूँ। तभी कोई तलवार चलाते हुए उसका गला धड़ से अलग कर देता है, उसका गला नीचे गिरता है और शरीर वहीं पीछे रह जाता है। वो रोना शुरू कर देती है कि तभी अचानक से उसे एहसास होता है और उसकी बॉडी डबल से जुड़ जाती है। वो कह रही होती है क्या मेरा हेड मेरी बॉडी से फिर से अटैच हो गया, और वो उठ के बैठ जाती है। कह रही होती है ये तो काफ़ी अच्छा है कि मैं अभी भी ज़िंदा हूँ, लेकिन उसके पीछे एक मूर्ति खड़ी रहती है शायद के साथ और उसको फिर से काट देती है। और ये सब वही एक आँख वाला डीमन कर रहा होता है, कह रहा होता है वंडरफुल, डबल से अपनी लाइफ में आ जाओ चेल्सा, और याद रखना तुम्हारा अगला रिकार्नेशन पहले से स्ट्रॉन्गर होना चाहिए। और फिर दिखाया जाता है चेल्सा चैन से बंधे हुए एक जगह पर पड़ी हुई रहती है और बोल रही होती है ये साइकिल फिर से शुरू हो गया। और यहाँ पर नीचे कई सारे लोग होते हैं जो कि कटोरा लेकर खड़े हुए रहते हैं और कह रहे होते हैं लॉर्ड डीमन किंग प्लीज़ हमें ब्लड दीजिए, हमें पावर दीजिए। वो एक आंख वाले डीमन कह रहा होता है लेडी चेल्सा तुम बेचारी, तुम्हें ही सेक्रीफाइस के लिए चुना गया है, है ना, तुम्हारी एग्जिस्टेंस हम लोगों को एंडलेस ब्लड प्रोवाइड करेगी, तो इस बार का ब्लड ज़्यादा बेटर होना चाहिए। चेल्सा कहती है ये एंडलेस डेथ और फिर से रिपीट होकर ज़िंदा हो जाना, मैं सबसे बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, मैं एंड चाहती हूँ कि तभी वो मूर्ति डबल से अपने कुल्हाड़ी के साथ चेल्सा को मारने लगती है कि तभी यहाँ पर जिचुआन आ जाता है, उसको रोक लेता है। कह रहा होता है लकीली मैं लेट नहीं हुआ चेल्सा, तुम तो वाकई में यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉरी स्टेट में हो। और फिर इसके बाद अपन को उसी एक आँख वाले डिमन का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने किले में होता है और अपने किताबों के पन्ने पलटाते हुए गुनगुना रहा होता है। चेल्सा आप लोगों की किस्मत मिल चुकी है, चेल्सा तुम्हारी किस्मत फिर कैसे लिखी जाएगी, क्या श्रम की बात है, लेकिन नेक्स्ट टाइम तुम इतनी ज़्यादा लकी नहीं होगी। वो यहाँ पर एक ताबूत के पास आता है और उसे कोर का इस्तेमाल करता है जो कि उसने बेबी से निकाला था और उसको उस ताबूत में लगा देता है और कह रहा होता है मैं तुम्हें जगाता हूँ और मॉड्रैक मास्टर को तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है। और ये डीमन रैंक नंबर नाइन होता है। और फिर इसके बाद हमें डबल से जिचुआन का सीन दिखाया जाता है जो कि चेल्सा को उस मूर्ति के हमले से बचा रहा होता है। चेल्सा उससे पूछती है आखिर तुम हो कौन।
क्या तुम भी मेरे को मारना चाहते हो? ये सुनते से ही जीचुआन को चेल्सा में खुद का पास्ट वर्जन नजर आता है, जो कि उससे कह रहा होता है कि तुम भी मेरे को यहाँ पर मारना चाहते हो। जीचुआन कहता है नहीं, अपन दोनों साथ ही हैं। और वो डीमन उसके वायर्स तोड़ने में कामयाब हो जाता है और अपने कुल्हाड़े से उसके ऊपर अटैक कर देता है। वो बाल बाल बचता है, कह रहा होता है चेल्सा अगर तुम जल्दी से नहीं जागे तो आप लोग वाकई में मुसीबत में पड़े आएंगे। चेल्सा क्या तुम मेरे को सुन नहीं सकती, जल्दी से जाग जाओ। और वो चेल्सा के ऊपर अपने ड्रीम वेवर वायर का इस्तेमाल भी कर रहा होता है। चेल्सा कह रही होती है कि आप लोग साथ ही हैं, ऐसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो बस चाहती हूँ कि ये सब कुछ खत्म हो जाए। कि तभी यहाँ पर किसी के चलने की आवाज़ आती है। एक बहुत बड़ी सी मूर्ति चिचुआन के पास आ जाती है और वो कह रहा होता है लॉर्ड डीमन किंग बार बार कंटिन्यूसली पुनर्जीवित हो सकते हैं और तुम हो जो यहाँ पर ईश्वर को डिस्टर्ब कर रहे हो और तुम्हें मरना होगा। और वो अपने कुल्हाड़े से अटैक कर देता है, लेकिन जिचुआन टाइम रहते वहाँ से निकल गया होता है और साथ ही उसने चेल्सा को भी बचा लिया होता है। उससे खून निकल कर चेल्सा के ऊपर गिर रहा होता है और वो कहता है ये काफ़ी टाइम बाद हुआ कि मैं इस ट्रू वर्ल्ड में इतना ज़्यादा इंजर्ड हो गया हूँ। चेल्सा तुम्हारा मेरे ऊपर काफ़ी बड़ा एहसान है और इस बार तुम मुझ पर बहुत ही बड़ी एहसान मंद हो। चेल्सा कह रही होती है आखिर तुम मेरे को बचा क्यों रहे हो? और वो सोच रही होती है मेरे मरने पर तो सब लोग सेलिब्रेट करना शुरू कर देते हैं। चेल्सा रोना शुरू कर देती है और कह रही होती है सारे इवल के सोर्स में ही हूँ। जीचुआन कहता है जल्दी से होश में आ जाओ चेल्सा, अगर ऐसे ही चलता रहा तो आप लोग बहुत बड़ी मुसीबत में पड़े आएंगे, प्लीज़ इस दुनिया में और बिल्कुल भी मत रहो। और उसके बाद सुनते से यहाँ पर चेल्सा एकदम सेंस में आ जाती है, उसको होश आ जाता है, वो फिर से ठीक हो जाती है और कह रही होती है जी चोना अगर तुम्हें किस तरह की बकवास कर रहे हो, मैं तो एम्पेरेस हूँ जो कि एक बहुत ज़्यादा पावरफुल डीमन है, आखिर जैसा लो लेवल का इल्यूजन मेरे को कैसे ट्रैप कर सकता है। और वो लोग वहाँ से बाहर आ जाते हैं। अपन को उन लोगों का सीन दिखाया जाता है। जियाना सिग्रिम को मरहम पट्टी कर रही होती है, वो चिल्ला रहा होता है जियाना क्या तुम मेरे ऊपर थोड़ा आराम से नहीं कर सकते? मिसलू कहती है मैं यहाँ तक इतनी दूर खड़ी हूँ लेकिन फिर भी मैं उसके मेंटल पावर के वेव्स को महसूस कर सकती हूँ, वो बिल्कुल एक एस ग्रेड का बंदा है। जीचुआन वाकई में बहुत ज़्यादा पावरफुल है और वो सोच रही होती है इस तरह के एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट के साथ जीचुआन ट्रिपल एस ग्रेड को भी रीच कर सकता है। कि तभी यहाँ पर जीचुआन और चेसला आ जाते हैं। जीचुआन कहता है चेसला मैंने तो नहीं बोला था यहाँ पर लाने के लिए। वो बोलती है मैं एक इंसान की तरह इधर उधर नहीं भटकने वाली, मैंने तुम्हें यहाँ पर लाकर तुम पर एहसान करा है और तुमने मुझे शुक्रिया अदा भी नहीं करा। और वो जिशवान को करीब खींचते हुए उसके गाल के ऊपर किस कर देती है। ये देखकर वो दोनों हैरान हो जाते हैं। चेसला कहती है ऐसे क्या घूर रहे हो, ये हम हाई लेवल के डीमंस के बीच शिष्टाचार का तरीका है। वो कह रहा होता है मैंने ऐसा आज से पहले कभी नहीं देखा। मिसलू कहती है फाइन, लेकिन ये टाइम रिलैक्स होने का नहीं है। हेडक्वार्टर से न्यू इंटेल आया है जिससे डीमन से हमारा सामना हुआ, वो कोई ए रैंक का डीमन नहीं था और ऐसा लगता है कि वो रेड रेन कैलेमिटी आने से पहले ही पृथ्वी के ऊपर छुपा हुआ था और वो ड्रोन सिटी में उसका नजर आना कोई कॉन्फिडेंस नहीं हो सकता, उसका ज़रूर कोई ना कोई मकसद होगा। वो चश्मे वाला कहता है और वो मॉन्स्टर सिटी में प्रेडेटर्स को इंसानों को कंटिन्यूसली खाने दे रहा था, आखिर वो इतने सारी सोल्स को सेक्रीफाइस करके क्या अचीव करने की कोशिश कर रहा था। चेसला कहती है ये रिसुरेक्शन है। वो बताती है एक बहुत ज़्यादा पावरफुल डीमन को डबल से जगाने के लिए बहुत ज़्यादा सोल्स की रिक्वायरमेंट होती है और वो ज़रूर इसी मकसद के लिए सोल्स को इकट्ठा कर रहा होगा, वो ज़रूर दूसरे डीमन को रिवाइव करेगा। जिया बोलती है उस प्रेडिटर ने क्लेम करा था कि उसने चार मिलियन से भी ज़्यादा लोगों को खाया है और अगर ये सच है तो वो एवल आई वाला डीमन है जिसको भी पुनर्जीवित करेगा उसको संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। और वो चश्मे वाला कहता है हालांकि जिचवान तुमने कॉन्ट्रैक्ट के बॉन्ड को मास्टर नहीं करा है, अगर हमारा सामना फिर कैसे उस एवल आई डीमन के साथ होता है तो तुम्हारी टीममेट पहले हमारे अगेंस्ट हो जाएगी। जिशुन उससे पूछता है आखिर ये बॉन्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एग्जैक्टली है क्या। मिसलू कहती है तुमने एकदम सही कहा, इसलिए मैंने टीम को दो ग्रुप में डिवाइड करने का फैसला करा है और मैं ड्रोन सिटी के मसलों से निपटने के लिए जाना और बाकी लोगों को अपने साथ ले जाऊंगी। और बेयन तुम जिचवान को बॉन्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के बारे में सिखाने के लिए टीचर है यू के पास लेकर जाओ। ये सुनते ही वो थोड़ा हैरान हो जाता है और कह रहा होता है क्या टीचर है यू. और फिर इसके बाद हमें सीधे दिन तीन दिन बाद का सीन दिखाया जाता है सेटवर्क सिटी के स्लम डिस्ट्रिक्ट में। जिचवान कह रहा होता है क्या सेटवर्क सिटी इंसानों की कैपिटल नहीं है, आखिर यहाँ पर ऐसी जगह क्यों है। बेयन कहता है क्योंकि इनर पार्ट्स में हर किसी के पास रहने का ये साधन नहीं है। सेटवर्क सिटी के पास थ्री प्रोटेक्टिव शील्ड है और इस एरिया में जो लोग रहते हैं इस आउटर एरिया में उसे अलार्म बेल्स कहा जाता है। यह सुनकर चेसला कहती है आखिर यहाँ पर इन लोगों को अलार्म बेल्स क्यों कहा जाता है। जिचवान कहता है क्योंकि अगर सेटवर्क सिटी के ऊपर अटैक होता है तो आउटर इलाके के लोग ना सिर्फ दूसरों को चेतावनी दे सकते हैं बल्कि टाइम भी बाय कर सकते हैं, इसलिए ऊंचे पद पर बैठे लोग यहाँ के सिविलियंस को खतरे की घंटी कहना पसंद करते हैं। चेल्सा कहती है तुम इंसान लोग भी डीमन से अलग नहीं हो। हजारों को क्या इसका मतलब ये हुआ कि हम कॉन्ट्रैक्ट बॉन्ड अलार्म बेल्स से सीखने के लिए जा रहे हैं। बेन इन कहता है टीचर है नहीं हो, कोई अलार्म बेल नहीं है, वो बस अंदर रहने के लिए एग्री नहीं हुई थी इसलिए यहाँ पर है लो अब लोग आ गए। टीचर है नहीं यहीं पर रहती हैं। तभी घर का दरवाज़ा खुल जाता है। ये देखकर वो थोड़ा परेशान हो जाता है और कह रहा होता है जल्दी से जाओ, अगर तुमने लेट करा तो तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। जिचवान कहता है अगर तुम्हें किस तरह की बकवास कर रहे हो कि तभी अंदर से मोटे मोटे टेंटिकल्स निकलते हैं और उस जिचवान को पकड़कर अंदर खींच लेते हैं, उसका जूता ही छूटता है यहाँ पर। ये देखकर वो थोड़ा चैन की सांस ले रहा होता है, कह रहा होता है ये तो काफ़ी अच्छा हुआ कि टीचर ने बस उसको पकड़ा कि तभी टीचर उसको भी पकड़ लेता है और अंदर खींच लेता है। वो चिल्लाना शुरू कर देता है टीचर ऐसा मत करो, अरे कम से कम जिचवान के जूतों को भी तो ले लो अंदर, और दरवाज़ा बंद हो जाता है बम करके। और फिर इसके बाद हमें ड्रोन सिटी के क्रोड स्टोन माइंड का सीन दिखाया जाता है। मिस यू वहाँ पर होती है, जाना कह रही होती है ये स्टोन माइंड अनअप्रूव्ड है और यहाँ पर अलायंस वाले ड्रोन सिटी के कैदियों को यहाँ पर लेबर की तरह इस्तेमाल कर रहे थे और ऐसा लगता है कि ये सीक्रेटली काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा था। मिसलू पूछती है जेल के उन सर्वाइवर्स के बारे में क्या, जाना बताती है उन सभी को रेस्क्यू कर लिया गया है। मिसलू सोच रही होती है ये इलीगल माइनिंग सिर्फ प्रॉफिट के लिए नहीं थी, ऐसा लगता है कि अलायंस में कोई गद्दार भी है। जाना तुम ये मेक श्योर करना कि बचे हुए लोग एकदम सुरक्षित रहें, उनमें से कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट गवाह हो सकते हैं। जाना हमें अभी तक जितनी भी इन्फॉर्मेशन मिली है उसे कंपाइल करो, अपन को रिपोर्ट प्रेसिडेंट को देने की ज़रूरत है। और फिर इसके बाद हमें जिचवान का सीन दिखाया जाता है। चश्मे वाला कह रहा होता है सिस्टर मई क्या तुम अगली बार उस डर्टी ट्रिक को ना यूज़ करने की हमारे ऊपर कृपा कर सकती हो।
वो कहती है हाँ कोशिश करूँगी मैं। और इसके अलावा ग्रैंडपा ने कहा था कि बैटल में तुमको अपने अपोनेंट की कमजोरियों को टारगेट करना चाहिए और मेंस की कमजोरियाँ तो बहुत सारी होती हैं। चश्मे वाला कहता है सिस्टर तुम एक बहुत ज़्यादा क्यूट और प्यारी लड़की हो, तुमको इस तरह की चीज़ें नहीं सीखनी चाहिए अपने उस बूढ़े दादाजी से जो कि बहुत ज़्यादा अजीब है। यह सुनते से वो उसके ऊपर अटैक कर देता है और कह रहा होता है लिटिल ब्रेड क्या तुम मेरे को यहाँ पर इंसल्ट करने की कोशिश कर रहे हो। वो शील्ड बना के बच जाता है। कह रहा होता है टीचर ये बेटर होगा कि आप डिस्ट्रैक्ट नहीं होइए, जीचवान और उसके डीमन को संभालना बिल्कुल भी आसान नहीं है। और फिर इसके बाद हमें इसके टीचर का सीन दिखाया जाता है जो कि एक बूढ़ा आदमी होता है और वो सोच रहा होता है बेयन ये बच्चा दिन पर दिन स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है और ये बच्चा जीशुआन, मैंने सुना है कि ये एक एस क्लास का साइकिक है, मुझे उम्मीद है कि वो और उसका डीमन को समय के लिए होल्ड कर सकते हैं, ये उनकी बोरिंग लाइफ को थोड़ा इंटरेस्टिंग बना देगी। और फिर अपन को उन दोनों का सीन दिखाया जाता है जो कि किसी मैच के अंदर होते हैं। जीशुआन कह रहा होता है ये एक स्पेशल स्पेस है जहाँ पर हम लोग अपने एबिलिटी का यूज़ नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल चीटिंग की तरह है। चेसला कहती है जीशुआन आखिर क्या हो गया, तुमने चलना बंद क्यों कर दिया। जीशुआन कहता है चेसला जरा देखो ये बक्सा फिर कैसा पेर हो गया। और बस गाइस आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही, अब बाकी के स्टोरी आप लोग अगले पार्ट में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।